नमस्ते दोस्तों, उम्मीद करती हूँ सब लोग स्वस्थ हैं और खुश भी। तो फाइनली मुझे कोविड हो गया है। अभी दो ढाई साल के बाद मुझे कोविड हुआ है मतलब जब से कोविड आया है तो ये मेरा फ़र्स्ट टाइम है। और आज मैं आप लोगों से शेयर करूँगी मेरा जो Covid Journey है। तो पहले मैं बता दूँ, अभी भी मैं क्वारंटाइन हूँ रूम के अंदर, क्योंकि मेरा एक छः साल की बेटी है तो मुझे ज़्यादा प्रिकॉशन लेना पड़ता है। और आ, मैं six seventh today is eighth day जो मुझे कोविड हुआ है और सेवेंथ को मैंने टेस्ट किया था तब भी मैं पॉजिटिव थी। तो इसलिए मैं बाहर नहीं निकल रही हूँ। यही रूम है इसी के अंदर मैं आ, मतलब <clears throat> अपने आप को बंद करके रखी हूँ। वक्त नहीं बीतता है पर क्या कर सकते हैं। <laughs> मतलब कभी सोचा भी नहीं था कि ये रूम खोल के बाहर निकल के अपने ही सोफे पे बैठने के लिए मैं तरस जाऊँगी। अपनी बेटी को गले लगाने के लिए मैं तरस जाऊँगी। तो कहते हैं ना कि कभी भी कोई चीज़ को टेकन फॉर ग्रांटेड लेना नहीं चाहिए। जो हम सोचते हैं कि ये हमारा हक है, वो हमारा हक नहीं है, वो ऊपर वाला का मतलब ब्लेसिंग्स है और इस दिल को हमें हमेशा ग्रेटफुल रखना चाहिए उसके लिए, क्योंकि पता नहीं ऐसे ऐसे मौके में वो पता चल जाता है कि जो हम टेकन फॉर ग्रांटेड लेते हैं वो एक्चुअली कितना कीमती है और उसका वैल्यू कितना है। तो लास्ट सिक्स सेवन डेज़ से तो मेरा मतलब फ़र्स्ट फोर डेज़ मेरा कोई सिम्टम्स नहीं था। मुझे समझ में मतलब नहीं आ रहा था कि कोविड का जो जनरली बोलते हैं कि कॉमन सिम्टम्स जो है रानी नोज़ और फीवर वो सब मुझे नहीं था। तो मुझे कैसे पता चला कि मुझे कोविड है? क्योंकि फ्राइडे मुझे थोड़ा सा वॉइस ब्रेक हो रहा था। तो मुझे लगा कि शायद मैंने बहुत देर तक एयरकॉन ऑन करके रखा था घर में, इसके वजह से हो सकता है। पर सैटरडे तक भी मेरा वॉइस ब्रेक मतलब वो ठीक नहीं हुआ। तो मुझे लगा कि एक बार टेस्ट करके लेती हूँ। हम लोग बहुत मतलब सावधान रहते हैं क्योंकि मेरी बेटी है तो इसकी वजह से हम लोग हमेशा कुछ भी अनईजीनेस फीलिंग होता है तो हम फ़ौरन हम कोविड टेस्ट करते हैं। तो मैंने उस दिन कोविड टेस्ट की मॉर्निंग में और वो नेगेटिव आया। तो दोपहर को मुझे थोड़ा थोड़ा हेडेक हो रहा था। फिर मेरे हस्बैंड ने कहा कि एक बार क्लिनिक जाके टेस्ट करके आ जाओ। तो मैं क्लिनिक गई और वहाँ पे मैंने टेस्ट किया और वहाँ पे पॉजिटिव दिखाया।
तो फिर उस दिन फ़ौरन आके मैं अपने मतलब इस रूम में इस रूम में मैंने खुद को एकदम बंद कर ली और मैं यहाँ से बाहर नहीं निकलती हूँ। वो लोग खाना बाहर दे के जाते हैं और मैं मतलब खाना खा के खुद का बर्तन मैं खुद ही करती हूँ और जो भी रूम में थोड़ा बहुत क्लीनिंग वगैरह ये सब मैं खुद ही करती हूँ और कोई हेल्प मैं नहीं लेती उन लोगों का ताकि मतलब सब लोग आ, मतलब मैं रिस्क में नहीं डालना चाहती हूँ। मेरा अभी मेरे घर में मेरे हस्बैंड है मेरी बेटी है और आ, जो डोमेस्टिक हेल्पर है। तो मुझे फ़र्स्ट चार चार दिन जो है वो तो ऐसे ही गुजर गया कुछ नहीं था और कुछ करने का भी नहीं था। मैं बहुत बोर हो रही थी मैं रात रात तक बैठ के मैं मूवीज़ देख रही थी गाना सुन रही थी और मतलब आ, मुझे कुछ फीलिंग नहीं हुआ कोविड का। फिर फिफ्थ डे से क्या हुआ क्योंकि मैं रात रात तक जाग रही थी और आ, मुझे मतलब बॉडी थोड़ा थोड़ा वीक होने लगा वो मुझे फिफ्थ डे से पता चला। तो मैंने जो गलती किया है मैं वही चाहती हूँ कि ये गलती आप लोग बिल्कुल भी मतलब दोहराइए मत। यहाँ पे मुझे फैमिली और कोई है नहीं फैमिली का। तो जो मैं खाना मुझे पसंद है वो अगर मैं खुद नहीं बनाऊँगी तो मुझे खाने को नहीं मिलेगा। मेरा जो डोमेस्टिक हेल्पर है वो नहीं है और दूसरा ये है कि वो नेपाली है और मैं बंगाली हूँ। तो हम लोगों का जो खाने का जो मतलब टोटली डिफरेंट हम लोग खाना खाते हैं और ऊपर से वो मछली भी नहीं खाती है तो उसको बनाना नहीं आता है। तो ये चार दिनों में मुझे जैसा खाना मिला वो मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा मतलब उतना टेस्ट मुझे नहीं लगा। तो मैं स्किप करती गई थोड़ा थोड़ा मैं खाई और थोड़ा थोड़ा मैं मतलब नहीं खाई। एक दो बार तो मैंने पूरा स्किप किया। और उसके वजह से क्या हुआ फिफ्थ डे से मुझे बहुत मतलब वीकनेस फीलिंग हो रहा था मतलब बिल्कुल भी तबीयत में आ, मतलब मुझे बिल्कुल एनर्जी नहीं था। इवन फ़ोन पे बात करने की फ़ोन पे मैसेज करने की इतना मेरा वीकनेस फीलिंग हो रहा था फिफ्थ डे से। और एक बार उल्टी हुआ फिफ्थ डे सिक्स डे भी उल्टी हुआ सेवेंथ डे मैंने फिर दोबारा टेस्ट की तब भी मैं पॉजिटिव थी। और मेरा कुछ कुछ खाना मुझे हज़म भी नहीं हो रहा था तो मैंने फिर उसके बाद मैंने चिकन और फ़िश खाना बंद कर दी। क्योंकि बोलते हैं कि आपको प्रोटीन लेना चाहिए आपको चिकन चिकन सूप और अगर मछली है, है तो वो भी आपको लेना चाहिए। पर मैं मतलब टोटली बंद कर दिया था मैं नहीं ले रही थी।
और मेरा जो बॉडी है वो वीक होते जा रहा था क्योंकि मैं खाना ठीक से नहीं खा रही थी। तो ये गलती बिल्कुल भी मत करना। जो भी आपको खाना मिल रहा है अच्छा लग रहा है, बुरा लग रहा है, अगर आप फैमिली के साथ हो तो उन लोगों को बोलो आपको क्या पसंद है, क्या खाने का दिल कर रहा है तो वही आप मतलब खाओ। और बहुत ज़्यादा लिक्विड पीना होता है आ, नहीं तो उसका जो मतलब चार पाँच दिन के बाद आपको वो समझ में आएगा, उसका भरपाई आपको करना पड़ेगा जो मैंने किया है। तो मैं चाहती हूँ आप लोग बिल्कुल भी ये गलती मत कीजिए, खाना अच्छी तरह से खाइए, नहीं तो बॉडी बिल्कुल वीक हो जाता है। मतलब बॉडी इतना वीक हो जाता है कि मोबाइल पकड़ के किसी से बात करने की या बहुत देर तक मैसेज करने की भी मुझे दिल नहीं करता है। जैसे अभी मैं रिकॉर्ड कर रही थी तो मुझे टायर्डनेस लगा तो मैं इसलिए मैं सोचा कि मैं बैठ जाती हूँ और बात करती हूँ। वक्त भी नहीं काटता है मतलब <laughs> कितना देर तक आप मोबाइल चेक करोगे, कितना देर तक। और अभी क्या हुआ, फिफ्थ डे से मुझे और मोबाइल लैपटॉप देखने की भी दिल नहीं करता है। मुझे एनर्जी कम हो गया है, मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है मैं मोबाइल की तरफ मतलब देख के बैठी रहूँ, उसमें भी मुझे मतलब एग्जॉशन होता है। तो मैंने वो भी बंद किया और मैं सोती रहती हूँ और मतलब सोचती रहती हूँ कब मैं बाहर निकलूँगी, अपनी बेटी को गले लगाऊँगी और आ, अपने घर में घूमूंगी। तो <laughs> देखिए क्या मतलब दिन आया है। अभी अभी मुझे खुद के घर में बैठ के मुझे मतलब इंतज़ार करना पड़ रहा है कब मैं घर से निकल सकती हूँ और मैं बाहर जाके कुछ कर सकती हूँ। मुझे पता है कि सब लोगों को मतलब इतना नहीं करना पड़ता है, पर अगर आपके घर में बच्चा है या बुज़ुर्ग है, एल्डरली पीपल है, तो मेरे ख्याल से थोड़ा बहुत आपको भी सावधानी पर रखना चाहिए। मतलब आ, पता नहीं, मतलब अगर आप थोड़ा प्रिकॉशन लोगे, थोड़ा बहुत आपको दिक्कत होगा, पर शायद आप उन लोगों को मतलब कोविड होने से आप रोक सकते हो। तो इसलिए मैंने भी आ, सोचा कि ठीक है और दो तीन दिन मैं झेल लेती हूँ। जनरली मैंने थोड़ा बहुत जो रिसर्च किया, मुझे पता चला कि कोविड मतलब जो वायरस है वो डेड हो जाता है, फिर भी वो पॉजिटिव दिखता है। तो ऐसा है कि अगर आपको टेंथ डे में भी पॉजिटिव दिख रहा है, उसका मतलब हो सकता है कि जो वायरस आपके बॉडी में है वो डेड वायरस है। वो कितना कॉन्टीजियस है वो तो पता नहीं है। तो जनरली रिकमेंड करते हैं कि इफ़ पॉसिबल टेन डेज अपने आप को क्वारंटाइन रखो। पर एक चीज़ अच्छा हुआ मेरे साथ, जब मैं क्वारंटाइन में आई, मेरी बेटी बहुत सैड थी और उसने हर दिन जब भी मेरी हेल्पर खाना भेजती है, मतलब बाहर रखती है खाना, तो वहाँ पे मुझे एक कार्ड मिलता है मेरी बेटी के तरफ से, और उसमें वो लिखती है कि स्टे वेल और गेट वेल सून और एक स्टिकर भी भेजती है जैसे ये ये उसने आज बोला कि if you want पता नहीं आपको दिख रहा है कि नहीं if you want more please tell me ये ये स्टिकर उसने भेजा है। जो फ़र्स्ट डे मैं यहाँ पे आई थी तो मेरी बेटी ने मुझे ये लेटर लिखा। मैं चाहती हूँ कि ये सब मैं रिकॉर्ड करके रखूँ ताकि जब ये बड़ी हो जाएगी तब भी मैं ये देख सकूँ। और ये फ्लावर अभी तो ये ड्राई हो गया है। उसने मुझे ये जैस्मिन हाँ ये भेजा था। और उसके जो पत्ता है उस पर भी तो कुछ लिख के उसने भेजा था। Good luck I love you और इसमें एक फेस। तो देखिए मतलब हाँ मुझे तकलीफ़ हो रहा था उस टाइम पर ये जो कार्ड्स मुझे मिला और ये सब ड्राइंग और फ्लावर लीव्स ये सब देख के भी मुझे इतना अच्छा लगा कि हाँ कोई तो है इतना स्पेशल और मुझे इतना प्यार करती है, इतना स्पेशल मुझे समझती है। तो ये भी एक मतलब होता है ना कि जब आप मतलब किसी टफ फ़ेज़ में फ़ेज़ से गुज़रते हो, उस टाइम आपको कुछ ना कुछ इंडिकेशन मिल जाता है कि ये भी गुज़र जाएगा और आप आप मायूस मत होइए, आप भी स्पेशल हो किसी के लिए। तो मैं प्रे करती हूँ आप लोग भी ऐसे ही किसी के लिए ख़ास बने, किसी के लिए स्पेशल बने, तब जाके आप लोगों को भी पता चलेगा कि कितना लाइफ कितना प्रीशियस है। आज कोई रेसिपी नहीं है, आज कोई ट्यूटोरियल नहीं है, आज मैं सिंपली मैं चाहती थी कि मैं ये जो मेरा Covid Journey है मैं शेयर करूँ आप लोगों से। और थोड़ा बहुत जो प्रिकॉशन लेना होता है वो आप लोगों को भी पता है, बहुत मतलब फ्लूइड लेना है सब तो आप लोगों को भी पता है, बहुत सारे ये सब हम लोगों ने डिस्कस किया है। तो आज कुछ नहीं, आज मैं ऐसे ही मतलब सोचा कि ऐसे ही बैठ के बात करती हूँ, मेरा भी वक्त नहीं गुजर रहा है और आ, शायद आप लोगों को भी अच्छा लगे कि मेरा ज़िंदगी में क्या चल रहा है। थोड़ा बहुत जो पर्सनल जो होता है मैंने थोड़ा आज शेयर किया आप लोगों से। मैं दूसरा चैनल में मैं शेयर करती हूँ पर यहाँ पे मैंने कभी नहीं की, तो आज मुझे लगा कि थोड़ा बहुत यहाँ पे भी मैं शेयर करूँ आप लोगों से।
उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को भी अच्छा लगा। और मैं थोड़ा बहुत मैं अपना रूम दिखाती हूँ। ये मेरा बेडरूम है और बेडरूम से ये दिखता है एकदम नीला आसमान। और थोड़ा सा इधर अगर और थोड़ा सा मैं कैमरा को इधर घुमाऊँ तो ये है लेक। और इतना मतलब ये जो है एक रिजर्वर है और यहाँ पे बहुत सारे ग्रीनरीज है और इसके पीछे है मिलिट्री का कुछ तो यहाँ पे है। तो ये प्रोटेक्टेड एरिया है। आज संडे है तो इतना रश नहीं है, फिर भी काफ़ी भीड़ है अभी भी। और मैं फोर्टीन फ्लोर में रहती हूँ तो ऊपर से सब कुछ थोड़ा थोड़ा मतलब छोटा दिखता है। क्योंकि मुझे वीकनेस थोड़ा ज़्यादा हो रहा है तो मैं मैक्सिमम टाइम मैं ऐसे ही सोती रहती हूँ बिस्तर पे। तो यहाँ पे मैं सोई रहती हूँ और मैं आसमान देखती रहती हूँ। स्पेशली रात को मुझे इतना नींद नहीं आता है क्योंकि मैं दोपहर को इतना सो चुकी होती हूँ। रात को मैं ऐसे ही कार्टन्स को ऐसे ही बाँध देती हूँ और फिर यहाँ से आसमान दिखता है। और जब नींद नहीं आ रहा है तो मैं क्या कर सकती हूँ, वैसे ही सोई रहती हूँ और आसमान में तारे गिनती रहती हूँ। <laughs> तो वो जो गाना है ना, खोया खोया चाँद खुला आसमां, आँखों में सारी रात आएगी, तुमको भी कैसी नींद आएगी, खोया खोया चाँद खुला आसमान, खोया खोया चाँद। अगर आपके साथ भी ऐसा ही कभी कुछ हुआ हो कि आपको ऐसे ही रूम में बंद रहना पड़ा और बैठे बैठे कुछ काम है नहीं, तो आप आसमान देखते रहते हो, तारे गिनते रहते हो, चाँद देखते रहते हो, तो मुझे भी कमेंट करके बताना कैसा था आपका एक्सपीरियंस। मुझे तो कभी-कभी बहुत अच्छा लगता है। इसी के साथ सब लोग स्वस्थ रहना, खुश रहना, स्टे हैप्पी एंड हेल्दी। मिलते हैं दोबारा, बाय।